हेलो प्यारे दोस्तों, तो आज के इस वीडियो में हम क्लास 11th का आपका इंग्लिश कोर का सिलेबस डिस्कस करने वाले हैं, जो कि आपका करंट सेशन 2023-24 के एग्ज़ाम के लिए है और ये सिलेबस doe ने इशू किया है। तो चलिए अब अपना सिलेबस डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको mid-term एग्ज़ाम का सिलेबस बताने जा रहा हूँ, उसके बाद आपके फाइनल टर्म का सिलेबस भी बता दूंगा। तो देखिए आपके mid-term एग्ज़ाम में क्या-क्या आ रहा है। सबसे पहले मैं आपको आपके लिटरेचर में से बता रहा हूँ, यानी कि आपके पास जो दोनों बुक्स हैं, एक तो हॉर्नबिल और दूसरा स्नैपशॉट। तो इसमें से कौन-कौन से लेसन और पोएम्स आ रहे हैं देखिए। सबसे पहले आपका हॉर्नबिल में से लेसन नंबर 1, जिसका नाम है the portrait of a lady, तो ये लेसन आपके mid-term एग्ज़ाम में आ रहा है। इसके अलावा पोएम फर्स्ट जो है अ फोटोग्राफ, ये भी आपके mid-term एग्ज़ाम में आ रहा है। इसके अलावा lesson number 2, we are not afraid to die if we can all be together, तो ये भी आपके mid-term एग्ज़ाम में आ रहा है। और lesson number 3, discovering to the saga continues, तो ये भी आपके mid-term एग्ज़ाम में आ रहा है। और पोएम सेकंड द लेब्रनम टॉप, ठीक है। तो ये जो मैंने अभी तक आपको चैप्टर्स बताए हैं और पोएम्स बताए हैं हॉर्नबिल में से, ये सब आपके mid-term एग्ज़ाम में आ रहा है। और स्नैपशॉट की बुक में से लेसन नंबर 1, जिसका नाम the summer of the beautiful white horse, ये आएगा। इसके अलावा लेसन 2 द एड्रेस, इसके अलावा लेसन 3 मदर्स डे। तो ये 3 लेसन आपके स्नैपशॉट में से आ रहे हैं mid-term एग्ज़ाम में। और इसके अलावा लेसन 1, 2 और 3 ये आपके हॉर्नबिल में से आ रहे हैं mid-term एग्ज़ाम में, और पोएम फर्स्ट और सेकंड आ रहा है, ठीक है। तो ये हमने बात कर लिया लिटरेचर में से आपके mid-term एग्ज़ाम में क्या-क्या आएगा। अब रीडिंग स्किल्स, राइटिंग स्किल्स और ग्रामर की बात करते हैं। तो रीडिंग स्किल्स में आपका ये तो आपको पता ही है कि पैसेज आता है, पैसेज जो होता है अनसीन पैसेज, वो आपके mid-term एग्ज़ाम में आएगा। देखिए पैसेज जो है फैक्चुअल पैसेज आ सकता है, डिस्क्रिप्टिव पैसेज आ सकता है और लिटरेरी पैसेज आ सकता है, ठीक है। ये जो पैसेज होते हैं इनके बेस पे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ये जो पैसेज होते हैं, तो ये पैसेज आएगा आपका। इसके अलावा नोट मेकिंग भी आपका आएगा, यानी कि आपको एक पैसेज दिया जाएगा ऑलमोस्ट 200 टू 250 वर्ड्स का, इसको आपको समराइज़ करना होता है, यानी कि इसको आपको नोट्स की तरह लिखना होता है, नोट मेकिंग। यानी कि जैसे ये जो आपका पैसेज होगा 200 से 250 वर्ड्स का, इसको आपको छोटा करके लिखना होता है, यही नोट मेकिंग होता है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा रीडिंग स्किल्स का। अब राइटिंग स्किल्स में देखिए आपका क्लासिफाइड एडवर्टीजमेंट आएगा, इसके अलावा पोस्टर डिज़ाइनिंग आएगा, ठीक है, और इसके अलावा स्पीच राइटिंग भी आएगा। स्पीच राइटिंग का जो वर्ड लिमिट है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं 120 टू 150 वर्ड्स का है, ठीक है। इसके अलावा डिबेट राइटिंग भी आपका आएगा। तो ये हो गया राइटिंग स्किल्स का। अब ग्रामर में देखिए आपका गैप फिलिंग आएगा, गैप फिलिंग टेंसेज और क्लॉज के बेस पे आएगा। इसके अलावा रीऑर्डरिंग ऑफ सेंटेंसेस, सेंटेंसेस को रीऑर्डर करने का भी आएगा। इसके अलावा ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ सेंटेंसेस, ये भी आपका ग्रामर में आएगा। तो ये मैंने आपके लिए आपके mid-term एग्जाम का पूरा सिलेबस डिस्कस कर दिया। अब हम बात करते हैं आपका फाइनल टर्म का, लेकिन उससे पहले देखिए जो आपका mid-term एग्जाम का सिलेबस है वो फिफ्टींथ ऑफ सितंबर तक कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आपका mid-term एग्जाम स्टार्ट होगा। अब फाइनल टर्म की बात करते हैं तो देखिए फाइनल टर्म में आपका जो mid-term एग्जाम का मैंने सिलेबस बताया है ये पूरा, ये सब आपके फाइनल टर्म में भी आएंगे। यानी जो जो चैप्टर्स मैंने आपको बताया है और जो ग्रामर के Topics बताए हैं ये सब आपके फाइनल टर्म के एग्ज़ाम में भी आएंगे। इसके अलावा आपका पोएम 3 भी आएगा हॉर्नबिल में से, द वॉइस ऑफ द रेन। इसके अलावा पोएम 4 भी आएगा। इसके अलावा लेसन 4 द एडवेंचर भी आएगा। इसके अलावा लेसन 5 और पोएम 5, तो ये सब आपके हॉर्नबिल में से आएंगे। इसके अलावा स्नैपशॉट में से लेसन 4 और लेसन 5 ये भी आपके फाइनल टर्म में आएंगे, ठीक है। तो ये हो गया पूरा लिटरेचर में से आपको मैंने बता दिया। इसके अलावा अगर हम रीडिंग स्किल्स, राइटिंग स्किल्स और ग्रामर की बात करें तो ये सब बिल्कुल सेम है जो मैंने आपको mid-term एग्जाम का बताया था, ठीक है। तो आई होप आपको सिलेबस पूरा अच्छे से समझ में आ गया है। तो वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो सके। और ये जो पीडीएफ है सिलेबस का, ये मैं आपको Telegram Group पर सेंड कर दूंगा, वहाँ से डाउनलोड करके आप और अच्छे से अपना सिलेबस देख सकते हैं, ठीक है। Telegram Group आपने ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लेना। Telegram Group ज्वाइन करने का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, उस लिंक पर क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। और ये जो आपका सिलेबस है फाइनल टर्म का, ये देखिए 31 जनवरी यानी थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी तक कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आपका फाइनल एग्ज़ाम स्टार्ट होगा। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।